उत्तर प्रदेश के एटा जिले में गांव में ही दावत खाने जा रहे एक युवक की अज्ञात हमलावरों ने गोली मारकर हत्या कर दी। उत्तर प्रदेश के एटा जनपद में हत्यारों का सिलसिला थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। ताजा मामला उत्तर प्रदेश के एटा जिले का है। पुराहार गांव का एक युवक अहलकार पुत्र रेवारी यादव अपने भाई ब्रजेश यादव के साथ गांव में ही ब्रजराज यादव की पुत्री की शादी समारोह में दावत खाने जा रहा था। तभी अज्ञात हमलावरों ने युवक को गोली मार दी। गोली लगने से पूरे गांव में हाहाकार मच गया। जब तक आसपास के लोग घायल युवक के पास पहुंचे, तब तक हमलावर मौके से फरार हो गए। वहीं मृतक के भाई और गांव के लोगों ने आनन फानन में प्राइवेट वाहन से अलीगंज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया, जहां डॉक्टर राजेश शर्मा ने जांच कर बताया कि अहलकार की मौत हो गई है। जब इस मामले में पुलिस को जानकारी हुई तो पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। वहीं पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मृतक अहलकार के भाई ब्रजेश ने बताया कि हम अपने भाई के साथ गांव के ब्रजराज की बेटी की शादी समारोह में दावत खाने जा रहे थे, तभी रास्ते में अज्ञात लोगों ने हमारे भाई को गोली मार दी। जब अलीगंज अस्पताल लेकर आए तो डॉक्टर ने मृत बता दिया। हमारी गांव में या कहीं भी कोई रंजिश नहीं थी, फिर भी किसी ने हमारे भाई को गोली मार दी। वहीं पुलिस की तरफ से सीओ अलीगंज अजय कुमार का कहना है कि हमें सूचना मिली कि एक युवक को गोली मार दी गई है। जब अलीगंज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर पहुंचे तो देखा पुराहार गांव का एक युवक अहलकार को गोली लगी है, जिसकी मौत हो चुकी है। शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। परिजनों की तहरीर आने पर कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि एटा जिले में हत्याओं के सिलसिले थमने का नाम नहीं ले रहा है। 25 नवंबर को जशरतपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत दहलियापुर गांव में गैंगरेप पीड़िता के भाई की नामजद आरोपियों ने हत्या कर दी थी, जिसमें पुलिस की लापरवाही के चलते गैंगरेप के आरोपी खुलेआम घूम रहे थे। वहीं 26 नवंबर की रात्रि जिले के कोतवाली नगर में डबल मर्डर ने हिला दिया था। डबल मर्डर का मामला एटा नगर के श्रृंगार नगर का था, जिसमें मां बेटे की ईंट से कूचकर हत्या कर दी गई थी। उसके बाद फिर अज्ञात हमलावरों ने दावत खाने जा रहे युवक की गोली मारकर हत्या कर दी। एटा से मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट।